एस्पे पुनित गहलोत की मार्ग दर्शन में कुद्वाली पुलस को करीब 3 लाग के सोने की गहने चोरे के मामले में सफलता मिली है। लाग के सोने की गहने बरामत कर दोनों आरुफियों को जेल पेच दिया है। इंद और संभाग सी अमजद मनसूरी की रिपूर्ट यह भावना कचना रहें ब्रजविहार कालोनी बढ़वानी में निवास करती है। विगर्दीनों इनके हैं पंदला तारीक को यह कहीं बाहर गए हुए थे। घर पे ताला लगा गए गए थे। जब इस सोला तारीक को वापस आये सोला फरवरी को। उन्होंनों देखा कि इनके घर का ताला तुटा हुआ और घर के अलमारी के भी लाव टूटे हुए थे सामा नरस्त वैस्त था। इन्होंने पुलिस थाने पर डिपोर्ट लिखाई थी जिस पे चोरी नकभजनी का मामला कायम किया गया था। इस नकभजनी में जो उनका बेटा है दर्सन वो पूरू में भी NDPSF के अफराद में पहले आरूपी रहा है और जैल से छूट करके आया है कुछ दिनों पहले तो उसकी जो अपने मुगवीर और जो पुलिस टीम लगी वही थी उसके उपर लगा था स्रीमान एस्टी मोदे कुनित गहलो साब के दोरा भी निर्देशित किया रहा था नकभजनी और चोरी के अफरादों में और इसके उपर हमारे मुगवीर के दोरा जो सुचना मिली और उसके जो निगा रखी जारी ती तो इसकी गतिविधियां संदीक दिखी इनके बेटे की और इसको फिर पुछताच में लिया गया मुझ्यानी करीके से पुछताच पर इसने ये बात बताई कि अपने दोस्त जीतु यादव को उसने जो है ये सामान बेचा है ये उनके को गिरफतार करके सोने का जो भी आभूसंट थे वह बरामत किया है और आरोपियों को मेले पेस करने पर अभी जेल में है करीब तीन लाग रूपे किमत का इनका सोने के अभूसंट थे और वह सभी की बरामत कि हो चुछती है